नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका फार्मरोक्स की यूट्यूब एजिक इसने चनल में आज की उडियो लेक्चर में हम डिटेल मिस्टेडी करेंगे रिप्टोमर 25 मेडिसन के बारे में तो हम सिखेंगे ये मेडिसन के बेजिक यूज के बारे में कि कौन से अलग लग बी क्या जाता है कैसे हम उसका सही उपयोग कर सकते है उसके प्राइज वगरा क्या है उसके साइड इफेक्स क्या हो सकते है डोस वगरा क्या है ड्रग ड्रग इंटेरेक्शन क्या हो सकते तो डिटेल में रिप्टोमर 25 मेडिसन के बारे में तो ऐसे समझे कि आपको डिटेल में सिखना है बहुत सारी दवाईयों के बारे में बीमारियों के बारे में ता आप medicine course को जोइन कर सकते है फार्मा रोक्स के आप उपर तो ये course को जोइन करने के लिए आप हमें whatsapp कर सकते है या फिर हमारी mobile application को download कर सकते है link आपको description box में मिल जाएगी तो बाद है topic प्योर समझते है ट्रिप्टोबा 25 medicine के बारे में तो ये ऐसे glass का medication की जिसको हम anti-depression कहते है और उसके अंदर जो salt content है वो है ये में ट्रिप्टी लाइन की जो 25 mg जितना ये tablet के अंदर present होता है तो इसके manufacture के हम बात करे तो वाकार्ड लिमिटेड जो है उसके manufacture के जिसका head office जो है वो मुंबई में है तो वाकार्ड के बारे में मैं आपको यहाँ पर बता दूँ तो ये global pharmaceutical company है साथो साथ ये biotechnological जो products होते है उनको भी manufacture करते है और इंडिया में उसका head quarters मुंबई में है और बहुत सारे bio pharmaceuticals as well as जो vaccines होते है active pharmaceutical ingredients, pharmaceuticals nutritions, supplements बहुत सारे इसे products को manufacture कर दी है ये pharma company तो अब समझते है tryptomer 25 के बारे में तो यहाँ पर सबसे पहले label की study कर लेते है तो label में आप यहाँ पर देखोगे तो सबसे पहले चेक करा तो ये जो है tryptomer हिंदी में जो लिखा हुआ है तो ये उसका जो है वो brand name है salt content यहाँ पर आप देख सकते हैं कि Amitriptiline hydrochloride tablets जो है 25 mg जितना कि जो उसका salt content है और Indian pharma koopya के standards के according to उसको बना गया है यहाँ पर logo देख सकते हैं manufacture का walkhard limited जो उसके manufacture है फिर एक जो blister आता है उसके अंदर इस तरह से आपको total 30 tablets जो है वो मिल दी है फिर ये जो tablet का type हम देखे तो film coated tablet रहती है और एक tablet के अंदर 25 mg जितनी medicine है फिर color की हम बात करें तो इसके अंदर cunilin yellow color जो उसके अंदर add किया गया है कि जो aluminum lake का जो है color होता है और excipient जो वो sufficient quantity में रहते हैं पर ये खास आपको धियान रखने के film coated tablet होने के कारण ये tablet को जो आपको तोड़ना नहीं है बिना तोड़ी ही उसको use करनी होती है ना ही उसको चबाना होता है यहाँ पर warning लिखी हुए sedule edge drug होने के कारण proper इसके blister के पीछे भी warning लिखी होती है कि जब भी उसको retail में बेचा जाता है तो proper prescription के साथ ही उसको बेची जाती है तो ये prescription based medication के category में include होता है Emitryptiline के बारे में मैं आपको बदातू कि एक tricyclic antidepressant drug है antidepressants के अंदर बहुत से अलग है class होते है जिसे कि एक होगा tricyclic antidepressants के जिसको हम TCA कहते है एक और class पढ़ता है आपको याद होगो तो selective serotonin reaptaking inhibitor ऐसे सारह होता है फिर एक class बनता है ऐसे ना रहे तो ऐसे अलग-लग class के antidepressants होते है इसमें से ये जो medication है वो tricyclic antidepressants class की है और ये class के जो medications होते है उसके हम category समझे तो ये जो medication है वो खास कर जो major जो depressive disorders होते है उनको treat करने के लिए खास कर जो है वो use की जाती है और दूसरा हम देखे तो ये जो nerve damage के जो problem होते है neuropathic pain वगरा होते है migraine वगरा को भी ही करते है medication तो उसके करने उसके हम use देखे तो सबसे पहले जो mood disorders होते है मलए कि आपके mood swings होते रहते है कि हर टाइम पे आपका mood जो है इस तरह से आप देखो ये pick के नुसर कि अलग-अलग mood रहता है तो इसको हम कहते है कि mood disorders moods change होते है रहना तो ये problem को solve करने के लिए भी ये medication को जो प्रिस्क्राइब की जाती है इसी के साथ जो mood के साथ related एक बीमार्य के जिसको हम depression कहते हैं तो depression को ठीक करने के लिए भी इसको प्रिस्क्राइब किया जाता है उसे तरह से patient समझे के sadness फिल करता है या फिर बहुत ज़्यदा गुसा है उसके अंदर जो anger हम कहते हैं तो उसको भी ठीक करने के लिए उसको प्रिस्क्राइब की जाती है फिर जो neurobethic pain होता है कि आपके नसों में दर्द होता है neurons में दर्द होता है और उसके करन काफे complications आपको जो होते हैं तो उसके इलाज में भी ये medication को prescribe की जाती है उसे लवा जो tension वाला headache होता है कि इसको headache मिनली दो type के होता है tension headache और migraine headache दोनो type की जो headache से उसको ठीक करने के लिए भी ये medication को prescribe की जाती है फिर अब उसके dose की हम बात के तो उसका dose क्या रहेगा तो एक tablet जो हो दिन में दो बार या फिर दिन में तीन बार जो पेसंट ले सकते है बिकाज उसका जो dose होदा है medicine का वो पचास से लेकर 200 mg जितना रहता है पर day के साबसे तो इस तरह से dose range आपको खास याद रहे हैं कि minimum 50 mg पर day और maximum 200 mg पर day जितना dose जो पेसंट को लेना चाहिए उससे ज़्यादा dose में यूज़ करने से complications, sad effects वगरा काफी ज़्यादा पढ़ सकते हैं अब उसकी price के हम बात करते हैं यह medication भी काफी affordable है कि अगर आप यह 30 tablet का जो blister purchase करते हैं तो उसकी price रहती है around 84 rupees के आसपास रहती है तो यह काफी affordable price है working के हम बात करते हैं यह medication काम कैसे करते हैं तो यह क्या करता है हमारे brain के अंदर जो कुछ chemicals होते हैं जिसको हम neurotransmitter करते हैं तो उनके उपर यह medication की असर रहती है और उसमें जो हम देखे स्पेस सली तो यह medication क्या करती है block करती है serotonin और जो nor epinephrine करके जो neurotransmitter है उनके re-uptake को जो यह medication block करती है कि जिससे करन क्या होता है कि इनके concentration जो है वो pre-synaptic जो terminals होते हैं वहाँ पर उनके concentration के उपर जो असर होते हैं यहाँ पर diagrammatic लिए आप समझोगे तो काफी easily समझाएगा कि यह देखो हमारी medication है emid reptiline तो यह क्या करती है कि जो serotonin होते है और new adrenaline की जिसको nor epinephrine हम कहते हैं तो उसका re-uptake होता है यहाँ पर pre-synaptic जो clapt होती है वहाँ पर तो उसका जो re-uptake जो होता है उसको यह medication inhibit कर देते है कि जिससे यहाँ पर जो उनकी concentrations बढ़ती है वो नहीं बढ़ने देता है और यह जो serotonin या फिर nor epinephrine जो है वो यह area के अंदर जो हो जमा होने लगते है विकोस उनका re-uptake जो होता है वो यह medication जो inhibit कर देती है ब्लॉक कर देती है जिससे करण क्या होता है कि concentration जो increase होते है nor epinephrine या फिर serotonin का जो synapse के रिया में तो उसके करण यह medication क्या कर देती है अपने anti-depressant activity जो हमें provide कर दी है कि re-uptake होने से क्या होता है कि यहाँ पे concentration decrease हो जाती है serotonin या फिर nor epinephrine के बड़ यह medication क्या करती है उनका re-uptake जो हो inhibit कर देती है जिसके करण उनके concentration जो हो specially यहाँ पे यह area के अंदर जो हो increase होते है और जिसके गारण क्या होता है एक हमें anti-depressant activity मिलती है यह medication की अब बात करते हैं उसके कुछ side effects के तो पहले side effect रहती है sleepiness बहले कि यह medication लेने के बाद patient को काफी ज़्यादा जो हो नीन दाती है drowsiness जैसा आपको feel होता है उसी दरह से हम देखिए तो आपके heartbeats जो हो irregular हो सकते तो यह major side effects कह सकते हैं कि irregular heartbeats कि कई बार heartbeats काफी fast हो जाना कई बार heartbeats जो हो जाना यह problem यह medication करवा सकती है फिर यह medication लेने के बाद patients को dry mouth जैसा feel होता है dry mouth मनलब कि ऐसी conditions के आपके body के अंदर जो saliva होती है आपके mouth के अंदर उसका concentration जो हो कम होने लगता है saliva कम बनती है जिससे आपको ऐसा feel होता है कि गला आपका सुख रहा है dry mouth जैसा हो रहा है तो यह side effect कर सकती है यह medication उसके लावा एक common side effect है हम देखे तो nausea vomiting हो सकती है speech जो है आपके slur हो सकती है slur speech मनलब कि बोलने में जो हो दिक्का दाना poor coordination हो जाना slow reflexes मनलब कि आप proper बोल नहीं पाते conversation नहीं कर पाते किसी के साथ एक slur peach का एक side effect यहाँ पर develop हो सकती है यह medication के करण उसी दिरह से weight gain भी यह medication करवा सकती है कि अगर कोई लंबे समय तक उसको use कर दे तो उसके side effects के दौर्प के medication use नहीं करनी है कोई manic depression का patient है suicidal thoughts वगेराते हैं तो उनको लिए यह medication suitable नहीं है alcoholism है मलब कि आप alcohol consumption कर दे हैं तो यह medication कभी भी use ना करें फिर wide angle glucoma के patient है तो उनकी लिए भी यह medication को use नहीं करनी है उसे दरह से history रही है आपकी कि 30 दिन या फिर एक मैने के अंदर आपको heart attack आया है तो ऐसे condition में यह medication कुझे वो नहीं दी जा सकती और ऐसे patients के जिनको torcid points के वीमारी है मतलब कि ऐसे वीमारी के जिसके अंदर आपके heart beat जो वो abnormal रहते हैं कि जिसको abnormal heart rhythm का जाते हैं irregular heart beats के जो patients होते because उसके हमने side effects देखे कि यह medication heart beat irregular करवा सकती है तो संजो कि आप यह medication लेते तो उससे यह problem और ज़्यदा बढ़ सकती है तो यह कुछ सावधानिया रखने होते हैं कि जिसके करन यह warning and contraindications रखते हैं tryptomer 25 medicine के बारे में अब pregnancy category C है इसके करन आप pregnancy में भी उसको कभी भी use ना करे तो यह खास आपको ध्यान रखना है अब समझ लेते हैं उसके drug drug interactions के कौन सी दुसरी दवायू के साथ यह medication जो interactions करती है तो सबसे पहले हम देखे तो जो painkillers होते हैं जैसे कि paracetamol है tramadol है, trazodon है hydrocodone है और oxycodone है तो यह सभी दवायू के साथ कभी भी emid reptiline का combination ना बना है विकाज उनके बीच में drug drug interactions होती है उससे आपके problem सो और ज़्यदा बढ़ सकते है side effects बढ़ सकती है फिर दूसरे anti-depression के साथ भी combination में नहीं लेनी चाहिए से कि fluoxetine है, sertalin है, bupropion है, duloxetine है तो यह जो दूसरे anti-depression से उनके साथ इसको combination मनी लेते फिर levothyroxine जैसे medication है alprazolam है, anti-histamine जैसे कि diphenidramine है, satirazine जैसे medication है zolpidem है, उनके साथ combination ना बनाएं फिर anti-convulsion जैसे कि gabapentin drug है, lamotrizin है acetylopram है, pregabalin और topiramate, जैसे दवा के साथ कभी भी उसको combination में use ना करें तो ऐसी समझों कि आपको detail में सिखना है, किसी भी दवा के बारे में पीमारी के बारे में, तो आप medicine course को join कर सकते हैं, तो यह course को join करने के लिए आप हमें whatsapp कर सकते हैं या फिर हमारे mobile application को download कर सकते हैं, link आपको description box में मिल जाएगी so good luck and all the best